क्या है आज की बात? मेरी बात, आपकी बात, हर किसी की बात। देश, दुनिया, गाँव, देहात, सत्ता, समाज, संस्कृति, मीडिया और सियासत, सबकी बात। न्यूज़ क्लिक का वीकली शो आज की बात मेरे साथ। दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम आज की बात के साथ मैं Urmilesh. आज हम एक ऐसी बात पर टिप्पणी कर रहे हैं जो पूरी दुनिया को दहला देने वाली है। भयावह घटना, न सिर्फ किसी एक देश, किसी एक महादेश, समूची दुनिया, बल्कि पूरी मनुष्यता के लिए भयावह खबर, सबको शर्मसार करने वाली खबर। आखिर हम कैसी दुनिया बसा रहे हैं, हम कितना ताकतवर अपने को बना रहे हैं, हम राष्ट्रवाद के नाम पर कर क्या रहे हैं, हम एक दूसरे को नीचा दिखाने के नाम पर क्या अपने आप को खत्म करते जा रहे हैं, अपने अंदर की संवेदना को, अपनी वेदना को क्या कर रहे हैं उसका। दोस्तों, Israel और Gaza के लोगों के बीच में जो स्थितियाँ हैं, Gaza में लगातार बमबारी हुई है, इसमें कोई दो राय नहीं, अब भी जारी है। Israel को हमास से झगड़ा था अगर, तो पूरे Gaza के लोगों के साथ क्यों उसका ये सलूक है, ये सवाल उठ रहा था। इसी बीच में, इसी बीच में कल Gaza स्थित एक हॉस्पिटल पर, जो वहां का बड़ा हॉस्पिटल है और जहां इस युद्ध से घायल हुए, इस युद्ध के दौरान बमबारी से घायल हुए असंख्य लोगों का इलाज चल रहा है। बाल, बच्चे, बूढ़े, औरतें, सब तरह के लोग हैं और न केवल मरीज हैं बल्कि उनके तीमारदार भी हैं, तीमारदारी करने के लिए जो लोग हैं। वहां पर एक रॉकेट से हमला हुआ और उसमें 500 लोगों की जानें गईं, ऐसी खबर पूरी दुनिया में आज सुबह के अखबारों में और कल रात से ही ये टेलीविजन चैनलों में आने लगी थी। तो 500 ये लोगों की जो उनके मारे जाने की खबर है दोस्तों, ये संख्या और भी बढ़ सकती है और इसके बढ़ने के बारे में अटकलें लगाई जा रही हैं कि ये कहां जाकर रुकेगी संख्या, क्योंकि लगातार लोगों की वहां मौत हो रही है। और ये जो हॉस्पिटल है, इस पर जो रॉकेट हमला हुआ है, अब इस समय घटना के कुछ घंटे के बाद से ही लगातार एक दूसरे पर आरोप और प्रत्यारोप शुरू हो गए हैं।
हमास और गजा का जो प्रशासन है उसने शुरू में ही कह दिया था कि ये इजरायली हमला है, और चूँकि Israel Gaza पर लगातार हमला किए जा रहा है, इसलिए आम लोगों के बीच भी यही खबर ज्यादा एक्सेप्टेबल हुई उस समय। लेकिन अब Israel कह रहा है कि यह हमला उसने नहीं किया है, यह हमला इस्लामिक जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं, हमास या अन्य जो जुड़े ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उन्होंने किया है। अब सवाल इस बात का है कि वो अपने हॉस्पिटल पर अपने ही लोगों के ऊपर क्यों हमला करेंगे, क्योंकि वहाँ तो Israel के कोई लोग हैं नहीं, वहाँ तो सभी लोग जो हैं Gaza के हैं। तो एक ये बड़ा अजीब Israel की तरफ से जो आरोप लगाया जा रहा है, इसकी सत्यता जो है वो संदिग्ध है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये बिल्कुल अनर्गल है, ये जाँच पड़ताल का विषय है, क्योंकि उनका कहना है कि उन्होंने रॉकेट छोड़ा और ये उन्हीं के ऊपर लग गई, क्योंकि शायद मिसफायर हो गई, ये सब भी कहा जा रहा है। हम वार जो हुआ और अब जो प्रतिवार हो रहा है, आरोप जो लगा और अब जो प्रत्यारोप लग रहा है, हम इसमें नहीं जाएँगे, क्योंकि हमारे पास इस बात की पड़ताल या जाँच करने का कोई जरिया नहीं है कि Israel के आरोप प्रत्यारोप में कितना सच है। लेकिन जो असलियत है और जो दुनिया ने देखा और समझा है और जो खबर आई है, हम उस पर केवल बात करेंगे कि Gaza के अस्पताल पर रॉकेट हमला हुआ। यह हमला किसने किया, हम थोड़ी देर के लिए इसको छोड़ देते हैं, लेकिन ये मनुष्यता को शर्मसार करने वाली घटना के बाद भी अगर Gaza पर हमला जारी है तो कसूरवार कौन है? निस्संदेह Israel है, क्योंकि इतनी बड़ी घटना के बाद भी अगर जहाँ असंख्य लोग मारे गए हों, अगर आपकी लड़ाई हमास से थी और है तो आप हमास से बदला लेते, आप हमास के साथ कुछ भी करते, लेकिन पूरी Gaza की जनता को आप कह रहे हैं कि ये सभी हमास है। एक ये भी बयान हमने देखा कि Gaza में कोई भी निर्दोष नहीं है, यानी Gaza के 20 लाख लोगों में कोई निर्दोष नहीं है, सारे लोग हमास हैं। किसी देश की कोई पार्टी उग्रवादी हो चाहे गैर उग्रवादी हो, कंजर्वेटिव हो चाहे वो आ, दूसरी कोई दूसरा कोई खेमा हो, क्या उस पार्टी का हर व्यक्ति मेंबर हो जाता है? क्या हर व्यक्ति उस पार्टी का एकदम उस, उसका पर्यायवाची बन जाता है? लेकिन इस तरह का बयान आया। और दोस्तों ऐसे समय बयान आया जब अमेरिकी राष्ट्रपति बाइडेन तेल अवीव में है।
तो ये बात समझ में नहीं आई कि जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एक बहुत बड़ी ताकत अमेरिका जैसी, उसको एक मध्यस्थता की पहल करनी चाहिए थी, लेकिन वो नेतन्याहू का पीठ ठोक रहे हैं राष्ट्रपति बाइडेन। ये भी एक चिंता की नई लकीर खींचती है इस पूरे प्रकरण में। लेकिन दोस्तों, उससे हम ये जो अंतर्राष्ट्रीय जो प्रश्न है वो उसका मैं एक्सपर्टाइज नहीं हूं, मेरा विशेष, मेरी विशेषज्ञता उसमें नहीं है। लेकिन हमारा ये कहना है कि अपने देश का जो टेलीविजन चैनल हैं, अपने देश के जो माध्यम समाचार के हैं, उनमें इस घटना को कैसे देखा जा रहा है, आज हम उसी पर केंद्रित करेंगे अपनी बात। मैं आपको बताऊं कि मैं आज सवेरे से टेलीविजन चैनलों को देख रहा था। मैं आमतौर पे टेलीविजन चैनलों को देखते हुए बहुत मुझे परेशानी होती है, बहुत ही आ, आ, लगता है कि मैं क्या देखने लगा हूं, क्योंकि यही टेलीविजन चैनल पहले जब देखा करते थे तो न्यूज़ के लिए देखा करते थे, व्यूज़ के लिए देखा करते थे, लेकिन आजकल पता नहीं क्या-क्या उस पर चल रहा होता है। लेकिन आज जब मैं देख रहा था टेलीविजन चैनल, अब उसमें कैसी कैसी खबरें आ रही हैं, देखिए आप इस युद्ध को लेकर। एक टेलीविजन चैनल ने, ये सभी टीवीपुरम् के हिस्से हैं, इसने कहा, इसकी जो हेड हेडलाइन है, आप हेडलाइन पहले आप देखिए, महायुद्ध का सायरन Israel में बाइडेन। तुकबंदी कैसे मिलाने की कोशिश की गई है, महायुद्ध का सायरन Israel में Israel में बाइडेन। दूसरी हेडलाइन है, Israel में बाइडेन, खत्म होगी टेंशन। अब तीसरी है, नेतन्याहू से मुलाकात, अब होगा अंतिम वार। मध्यस्थता नहीं, शांति नहीं, वार। इसी तरह से एक चैनल पर देखा मैंने, दूसरे चैनल पर, वार का प्लान बी लेकर आए हैं बाइडेन, यानी वार का प्लान बी, युद्ध का प्लान बी लेकर आए हैं बाइडेन। एक तीसरे चैनल ने कहा, अस्पताल पर हमला हमला Israel ने नहीं किया, ये इस्लामी आतंकियों ने किया। अब वो अपनी ओर से कह रहा है, ठीक है, खबर में Israel को कोट किया गया होगा, लेकिन हेडलाइंस जो बन रही है उसमें दावा ऐसा लगता है कि जैसे टेलीविजन चैनल अपनी पड़ताल से ये बात कह रहा है। तो हमारा ये कहना है कि क्या महायुद्ध का सायरन Israel में बाइडेन, इस तरह की जो तुकबंदी और ये बड़ी बड़ी ब्रेकिंग न्यूज के तौर पे आ रही है टेलीविजन चैनलों में, तो क्या आपको नहीं लगता कि हमारे देश के टेलीविजन चैनलों के ये लोग जो न्यूज रूम चला रहे हैं, क्या इनको ये मालूम नहीं है कि युद्ध तबाही का दूसरा नाम है, मनुष्यता पर हमले का दूसरा नाम है? युद्ध किसी भी मुल्क में हो, किसी की सरजमी पर हो, वो यूक्रेन में हो चाहे Gaza में हो, आखिर मनुष्यता दम तोड़ती है। केवल लोग नहीं मरते, मनुष्यता भी मरती है।
और युद्ध किसी मसले का समाधान नहीं है, ये हमने पहले भी देखा है और आप सबसे ये बात मैं लगातार कहता आ रहा हूँ। युद्ध समस्याओं की शुरुआत है, समस्याओं का हल नहीं है। ऐसे में जो ये युद्ध घोष टेलीविजन चैनलों पर भारत के हो रहा है, हजारों किलोमीटर दूर की घटना, उसको रिपोर्ट करने के जो लोग गए हैं वो Israel की तरफ खड़े हैं। Israel की तरफ का मतलब उनकी जमीन पर, और वहाँ से सूचनाएँ आती हैं और वो क्या सूचनाएँ आती हैं, वो ऐसा लगता है कि एक तरफा एक तरफा बयानबाजी हो रही है। अगर युद्ध का कवरेज कर रहे होते हुए तो Gaza के अस्पताल का हाल बताते, वहाँ के घायलों की स्थिति बताते, लेकिन एक तरफा Israel में बाइडेन लेकर आए हैं वार का बी प्लान, प्लान बी, इस तरह की तुकबंदी से भरी हुई ब्रेकिंग न्यूज आ रही है। मुझे लगता है कि टीवीपुरम् के न्यूज रूम में बैठे लोगों को शायद ये अंदाज नहीं है कि युद्ध क्या होता है। दोस्तों, इस देश के एक प्रमुख हिंदी अखबार के करस्पॉन्डेंट के तौर पे मैंने 99 का करगिल वार कवर किया है, द्रास, करगिल और बटालिक में रहकर, तो मुझे थोड़ा अंदाज है कि वार क्या होता है। किसी ताकतवर मुल्क की तरफ जा करके उसकी सरजमी पर और जिस पर हमला हो रहा है उसके बारे में लिखना अलग बात है, उसे रिपोर्ट करना उनके ब्रीफिंग पर यह अलग बात है, लेकिन जहाँ पर युद्ध लड़ा जा रहा है वहाँ रहकर देखना और लिखना ये अलग बात है। हमने करगिल में उधर से जो हमले हुए थे, हमारे मुल्क के जो पड़ोसी मुल्क है पाकिस्तान, जिस तरह घुसपैठ हुई थी और घुसपैठियों ने करगिल के इलाके में, द्रास के इलाके में, काकसर के इलाके में, बटालिक के इलाके में जिस तरह की तबाही लाने की कोशिश की थी, उससे कैसे हमारे सैनिकों ने, हमारे जवानों ने मुंह तोड़ जवाब दिया। क्षति हमारी भी हुई, अपने मुल्क की भी क्षति हुई और हर तरह की क्षति हुई। लेकिन उस युद्ध को कवर करने के बाद मैंने यह महसूस किया एक जर्नलिस्ट के तौर पे कि मैं जब तक जीवित रहूँगा युद्ध की धारणा का विरोध करूँगा। युद्ध कभी नहीं होना चाहिए, किसी मुल्क और किसी धरती के किसी कोने पर युद्ध नहीं होना चाहिए। सबसे बेहतर तरीका है अपने विवादों का हल करने का आपसी विचार विमर्श, मध्यस्थता से हो या द्विपक्षीय तरीके से हो। जो लोग युद्ध का समर्थन करते हैं सही मायने में वो पत्रकारिता का अर्थ नहीं जानते। इसलिए दोस्तों, टीवीपुरम् के दोस्तों से मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि वे अपने न्यूज़ रूम में, अपने एयर कंडीशन न्यूज़ रूम में बैठकर जो ये हेडलाइंस दे रहे हैं, महायुद्ध का सायरन, उनको मालूम नहीं है कि महायुद्ध का सायरन क्या होता है। दुनिया में दो महायुद्ध हुए हैं, तीसरे महायुद्ध का ये सायरन बजा रहे हैं। शर्मनाक है। बाइडेन के आने का Israel में उसका अर्थ ये लगा रहे हैं कि महायुद्ध अब होना है। क्या कहना चाहते हैं आप? प्लीज़ आप सोचिए, आप समझिए। अगर आप सचमुच पढ़े लिखे लोग हैं और समझ के साथ संवेदना भी है तो युद्धों के समर्थन में मत उतरिए, युद्धों का गौरव गान मत कीजिए। तो दोस्तों आज इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।